नमस्कार दोस्तों, मेरे palm reading channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आइए आज 40 वर्ष की महिला कैथली का अध्ययन करेंगे, इनके सवालों का जवाब करेंगे। तो सर्वप्रथम इनके सवालों को सुनेंगे, फिर एक एक करके इनके सवालों का उत्तर करेंगे। उससे पहले अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो चलिए शुरू करते हैं। इनका क्वेश्चन इस प्रकार है। वर्तमान समय में ये अपना नौकरी कर रही हैं, साथ ही साथ व्यापार भी कर रही हैं और आगे की जिंदगी के बारे में जानना चाहती है कि आगे की जिंदगी कैसी रहेगी। शादी के लाइफ में बड़ा टेंशन है। आ, दो शादी बहुत फलित नहीं हो पाई, तो अब आगे की जीवन में भी एक शादी के योग बन रहे हैं, तो उसकी क्या स्थितियां बनी हुई हैं, क्या ये शादी सक्सेस होगी कि नहीं। तो आज की वीडियो उन सभी के लिए महत्वपूर्ण है जो खास करके अपने करियर के लाइफ से नहीं, वैवाहिक जीवन से परेशान है। स्टेबिलिटी आ ही नहीं रही है। एक शादी हो रही, दो हो रही, तीन हो रही, चार तक हो जा रही है, लेकिन फिर भी स्टेबिलिटी नहीं आ रही है। तो आइए अब देखते हैं कि इनकी आखिर दो शादी हुई क्यों और तीसरी शादी का योग बन रहे हैं कि नहीं और वो चलेगा कि नहीं, इन सारे विषयों पर विचार करते हैं। तो केवल palmistry से इस बातों पर विचार नहीं किया जा सकता, लेकिन इस चीज को देखा जरूर जा सकता है कि आपकी दो शादी होगी या तीन होगी। तो शादी का जब भी बात आए तब आप विवाह रेखा पर गौर जरूर करें। तो ये बुध का पर्वत हो गया, ये विवाह रेखा एक दिखी, दो दिखी, तीन दिखी, और अभी आपकी चालीस इकतालीस वर्ष की आयु है और वहां पर मुझे एक विवाह रेखा दिख रही है बयालीस तैंतालीस साल के आसपास। तो डेफिनेटली योग बन रहे हैं, तभी जाके बातें चल रही हैं। और ऐसा बिल्कुल नहीं होता कि दो, दो या तीन शादी, विवाह रेखा का अर्थ दो या तीन शादी होती है, लेकिन ऐसा होता भी है कि दो या तीन विवाह रेखा हो तो दो तीन शादी हो सकती है। अब इसमें बहुत प्रकार की चीजें आ जाती हैं। जैसे अगर आपकी तीन रेखा है तो शादी आपकी तीस वर्ष में हुई, लेकिन बाईस वर्ष में एक रिलेशनशिप में आप होंगे, बड़े क्लोज रिलेशनशिप में होंगे, लेकिन वो फलित नहीं हो पाया। फिर आप चौबीस में दूसरे के साथ रिलेशनशिप में गए, फिर वो फलित नहीं हो पाया। फिर आप अट्ठाईस में शादी कर लिया आपने तो फिर वो फलित हो गया, चलने लगा। तो तीन रेखा का ये भी अर्थ होता है। कभी कभी ये तीन रेखा तीन शादी को भी दिखा देती है, जैसा इस हाथ पर दिखा रही है। तो ये कॉन्ट्राडिक्टरी बात है, इसके लिए आपको कुंडली का अध्ययन जरूर कर लेना चाहिए। कुंडली में सप्तम भाव हाउस विवाह कारक चीजों को बताता है, या सप्तम लॉर्ड विवाह कारक स्थितियों को बताता है, तो उस पर आप विचार जरूर कर लें। अगर आपको एक से अधिक रेखा दिख जाए, अगर यहां पर केवल एक रेखा हो फिर चिंता करने की बात नहीं है, फिर तो आपकी एक ही शादी होगी, जीना मरना उसी के साथ होगा, ये गारंटी है। तो ये एक पहली बात थी और इसके लिए मुझे भी आपकी कुंडली देखनी पड़ेगी, फिर ही मैं स्पष्ट कर पाऊंगा और आपको दिखाना भी मैंडेटरी है। इसका कारण है आप दो शादी में ऑलरेडी तकलीफ को झेल चुकी हैं, अब आप तीसरे में बिल्कुल नहीं झेलना चाहेंगी और कोई भी व्यक्ति तीसरे में बिल्कुल नहीं झेलना चाहेगा। इवन लोग पहले में ही नहीं झेलना चाहते, दो तो बहुत बड़ी बात हो जाती है।
तो केवल आपके हाथ पर यही नेगेटिविटी थी। और बृहस्पति को भी मैंने देखा तो मुझे यही कुछ समझ में चीजें आई, ये दिक्कत तो आना था, परेशानी तो आनी थी, तो वो भी थोड़ी गड़बड़ जा रही थी, यश प्राप्ति में कमी हो जाती है। अगर सेम नेचर के दो व्यक्ति मिल जाते हैं तो फिर बिल्कुल नहीं बनना होता है। तो ये तो हो गई इनकी पहली क्वेश्चंस और बहुत महत्वपूर्ण सवाल। अब देखो पॉजिटिविटी, बेहद शानदार पॉजिटिविटी। ऐसे जातक को लाइफ में धन के लिए सोचना नहीं है, खुद इंडिपेंडेंट होती है, बहुत कमाती है और आगे भी कमाते रहेंगी। कैरियर ओरिएंटेड चीज़ों को लेकर हथेली बड़ी शानदार है, पैसे के बेहतरीन योग बने हुए हैं, बहुत ज़्यादा धन प्राप्ति के योग बने हुए हैं, इस बात में भी कोई डाउट नहीं है। तो इस चीज़ को लेकर तो हथेली बड़ी शानदार है जहां तक मैं देख पा रहा हूं। तो आइए पॉजिटिव चीज़ को देखते हैं। तो जीवन रेखा पर यह प्रगति की रेखा, ये बिल्कुल सामान्य नहीं होती, ये बहुत ताकतवर अवस्था है, बहुत गजब की प्रोग्रेस लाइन। एक कमाल की भाग्य रेखा ये वाली गई, फिर एक कमाल की भाग्य रेखा ये वाली गई, मतलब भाग्य रेखा ने तो फिर कहर मचा दिया। आगे भी ये भाग्य रेखा के ब्रांचेस, दो दो भाग्य रेखा, छत्तीस के बाद मल्टीपल प्रॉपर्टी की रेखा, क्या बात है। आगे भी भाग्य रेखा बहुत शानदार और जीवन के लास्ट तक बहुत जानदार भाग्य रेखा। भाग्य रेखा को लेकर तो पूरा प्रॉब्लम्स ही नहीं है, भाग्य रेखा को लेकर तो समस्याएं ही नहीं है। भाग्य रेखा इतनी अद्वितीय है, इतनी शानदार है, जहां तक मैं चीजों को देख पा रहा हूं भाग्य रेखा बहुत शानदार, top class, top top class, इस बात में बिल्कुल डाउट नहीं है। अब आगे देखा जाए तो एक मंगल रेखा बड़ी शानदार है, बहुत गजब की मंगल रेखा। फिर देखा जाए तो एक जबरदस्त आपकी सूर्य रेखा, और यहां पर देख लो ये पूरे पुण्य रेखा, कमाल की पूरे पुण्य रेखा, बड़ी गुणी है आप, बढ़िया सा ट्रायंगल, यहां से भी एक सूर्य रेखा बहुत जबरदस्त, मतलब बहुत शानदार हथेली है आपकी। करियर ओरिएंटेड चीजों को देखा जाए तो एक कमाल की चमत्कारी बुद्ध रेखा आपके हाथ पर दिख रही है, ये भी अद्वितीय है, ये भी बुद्ध रेखा के ब्रांचेस, मतलब बे बेमिसाल बेमिसाल। एक जबरदस्त स्क्वायर, एक कमाल का स्क्वायर, बेमिसाल दिखने वाला स्क्वायर, ये भी कहीं ना कहीं जातक की स्टेबिलिटी को बताता है, वो तो होना ही था। प्लैनेटरी कंडीशंस की अगर मैं बात कर लूं तो शुक्र बढ़िया है, लगभग लगभग प्लैनेट्स अच्छे कंडीशंस में है, तो राज्य कारक हथेली, कंफर्टेबल लाइफ। तो ये तो थी पॉजिटिविटी। नेगेटिविटी वही दो थी, विवाह रेखा को लेके और बृहस्पति को लेके। तो वैवाहिक जीवन में दिक्कत आता है, उसके बाद कोई खास नेगेटिविटी थी नहीं। प्रश्न कैरियर ओरिएंटेड चीजों को लेके था कि आगे तरक्की मिलेगी कि नहीं, तो हंड्रेड वन परसेंट मिलेगी, हंड्रेड वन परसेंट मिलेगी ना, तरक्की की तो बात ही नहीं है। लाइफ में बहुत तरक्की मिलेगी, बहुत आगे बढ़ेंगे, इस बात में कोई डाउट नहीं है, एक परसेंट भी डाउट नहीं है। अभी जीवन रेखा से आपके सारे ही द्वंद्व और दुविधाओं को हम खत्म कर देते हैं। तो ये इंडिपेंडेंट तो बहुत जल्दी हो गई आप, और एक इंडिपेंडेंसी अगर मैं मूल रूप से बात करूं तो अठारह उन्नीस साल के बाद ही ऐसे व्यक्ति इंडिपेंडेंट हो जाते हैं, अपने हिसाब से चलने लगते हैं, करने लगते हैं। कुछ प्रोग्रेस लाइन थी तो ये प्रगति की रेखा बचपन से अच्छे परिवार से, लेकिन कुछ कुछ स्ट्रगल बचपन में बने रहे थे। बाईस तेईस वर्ष की आयु से इंडिपेंडेंट, क्या बात है।
और यहाँ पर देख लो एक बढ़िया सा एक राहु रेखा का दिक्कत था, ये 26 के आसपास था, फिर एक 28 में तरक्की थी, फिर एक 30 में तरक्की थी, फिर एक लगभग आपके 32 में तरक्की, फिर एक 36 में तरक्की के योग थे। इस बीच में कुछ कुछ राहु रेखा बनी, 36 के बाद जीवन रेखा बहुत जबरदस्त, फिर एक 40 में तरक्की थी, फिर एक 42 में थी, उसके बाद भी जीवन रेखा बहुत बढ़िया, एक 50 के आसपास तरक्की के योग बने हुए थे। और यहाँ पर से देखो कुछ लाइंस, 50 के बाद भी कुछ बड़ी बड़ी यात्रा की रेखा जिंदगी पर है और जीवन रेखा बहुत जबरदस्त है, केतु पर्वत पर फिश शाइन है, आकस्मिक धन लाभ को स्ट्रगल के योग जो है ना ये 40 42 साल के बाद खत्म थे, लेकिन फिर भी मैं आपको आपका वैवाहिक जीवन ठीक रहे इसके लिए मैं आपको उपाय दूंगा, क्योंकि ये एक बड़ा ऑब्स्टेकल हो जाता है। अगर आपकी शादीशुदा जिंदगी में किसी भी प्रकार से कोई प्रॉब्लम आ जाए तो ये एक बहुत बड़ा ऑब्स्टेकल आ जाता है। तो चलो जी, ये तो हो गई पॉजिटिव बात। अब और देख लो मंगल रेखा कितनी शानदार, बहुत जबरदस्त मंगल रेखा। तो लाइफ में वैसे कोई प्रॉब्लम्स नहीं है, वैसे कोई समस्या नहीं है। अभी ये तो हो गई पॉजिटिविटी, नेगेटिविटी और क्वेश्चंस। अभी इनके अतली का हम जनरल अध्ययन करेंगे, चीज़ों को स्पष्ट रूप से क्लियर करेंगे, तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है, देखे, सीखे, समझे। तो ये आ गया स्क्वायर पाम। प्लैनेट्स अच्छे कंडीशंस में, राजयोग कारक हथेली है, गुलाबी है, गद्देदार है, धन को अट्रैक्ट करती है, इस बात में कोई डाउट नहीं है। और एक ज़बरदस्त थंब है, स्ट्रांग इच्छा शक्ति है, थोड़ी सी अंदर से घबराहट की योग है। बाकी दो लाइन्स है तो ये इंडिकेट कर रही है ऐसे व्यक्ति अपने दम पर है जो भी अपने लाइफ में डिजायर्स के बाद अच्छे लाइन से व्यक्ति बहुत महत्वाकांक्षी ज़बरदस्त थंब है, तो शानदार व्यक्तित्व है, झुकने वाली पर्सनैलिटी बिल्कुल नहीं है। और आप तभी झुक नहीं सकते जब आप गलत काम नहीं करते। बढ़िया थंब है। समझदारी के लोग काफ़ी अच्छी समझदार है, फिंगर के बीच में गैप है, थोड़े खर्चीले प्रवृत्ति के हैं, थोड़ी इंट्रोवर्ट है, सबसे घुलना मिलना पसंद नहीं है। बाकी दिल की बड़ी अच्छी है, लेकिन हाँ गुस्सैल प्रवृत्ति की भी है आप। ऐसे महिलाएं गुस्सैल होती हैं, मतलब पराक्रमी होती है, परोपकारी होती है। ये टेंड कर रही है बिजनेस की अच्छी एबिलिटी है, डिसीजन मेकिंग में प्रॉब्लम्स रहा है बत्तीस तैंतीस साल के आयु तक, और शादी का निर्णय भी एक प्रकार से गलत डिसीजन ही रहा ना, तभी तो नहीं चली, तो ये तो एक दिक्कत थी। बाकी सूर्य फिंगर लंबी है तो काफ़ी काफ़ी हिम्मती है आप, ये आपकी मेहनती नेचर को बता रही है सैटर्न फिंगर। टेंड करिए अच्छी धार्मिक आस्था, ईगो हट की प्रॉब्लम है, बातें बर्दाश्त नहीं होती। अगर कोई आपके खिलाफ बोले तो वो आपको बिल्कुल बर्दाश्त नहीं होगा। फिंगर लंबे खड़े हैं, अच्छी क्रिएटिविटी, अच्छी समझदारी डेफिनेटली होती है। अगर मैं आगे विचार कर लूं तो कुछ परोपकारी रेखा है, सबके लिए करना चाहती हैं आप। बाकी इस बृहस्पति का उपाय करेंगी तभी शादी की लाइफ अच्छी रहेगी। वैसे स्क्वायर बना है, बहुत हद तक नेगेटिविटी दूर कर रहा है, लेकिन फिर भी उपाय करना मैंडेटरी है। बाकी माइंड रेखा बहुत ज़बरदस्त है, दिमाग की तेज़ है आप, और कुछ तनाव थे लेकिन ये सब ट्रायंगल्स हैं जो नेगेटिविटी दूर कर रही है। हृदय रेखा पर काफ़ी इमोशनल धक्के लगे हैं आपको लाइफ में, काफ़ी लगे हैं। आगे की भी देख लो आप, विष्णु योग का फॉर्मेशन रूटीन को फॉलो करने वाली हैं। बैलेंस काफ़ी अच्छा, दिल दिमाग की बहुत तंदुरुस्त है। यहाँ से दबाव है तो काफ़ी मेहनती, ज़बरदस्त भाग्य रेखा ज़िंदगी के लास्ट तक। तो भाग्य का पूरा साथ, पूरा विकास, भाग्य रेखा अद्वितीय है, चमत्कारी है।
और ये कुछ आपकी देख लो, एक बृहस्पति पर जाती हुई भाग्य रेखा सरकारी क्षेत्र से धन लाभ को ही बता रही है। यह एक स्टेबल इनकम लाइफ में रहता है। बाकी ये भी देख लो, भाग्य रेखा बड़ी जबरदस्त, दो दो भाग्य रेखा है छत्तीस के बाद, तो जातक भाग्यशाली होते हैं। छत्तीस के बाद प्रॉपर्टी का योग भी बने हैं। पैंतालीस साल या पचास साल तक का आयु का मान लो तो प्रॉपर्टी तो बननी ही है। लाइन ऑफ एजुकेशन अच्छा है, बहुत समझदार है, पैतृक संपत्ति का साथ है। सूर्य रेखा बड़ी जबरदस्त है, बहुत टैलेंटेड है। और ये पूरे पुण्य रेखा है, जातक को एक से अधिक सूर्य रेखा हथेली पर अवस्थित है जातक के, तो ऐसे व्यक्ति बहुत ज़्यादा ही पराक्रमी होते हैं। ऐसे व्यक्ति अपने दम पर बहुत कुछ अचीव करते हैं। एक बड़ा सा ट्रायंगल साइन, एक सूर्य रेखा पर बड़ा सा ट्रायंगल साइन, ये ट्रायंगल साइन इंडिकेट करता है कि ऐसे व्यक्ति, ऐसे व्यक्ति प्रॉपर्टी का सुख बनाते हैं, लाइफ में बड़ा अचीवमेंट को प्राप्त करते हैं चालीस वर्ष की आयु के बाद, फोर्टी ईयर्स की एज के बाद। बुध पे खड़ी रेखा है, दिमाग बहुत तेज है, सन मरकरी अच्छी बुद्धि विवेक से कार्य करते हैं। दोनों मंगल बढ़िया है। मंगल स्पेशली आपके एनर्जी पराक्रम को दर्शाता है। अगर आप एनर्जेटिक नहीं रहेंगे तो आप जिंदगी पर क्या कुछ कर पाएंगे। तो एनर्जी होना बहुत जरूरी है, पराक्रम होना बहुत जरूरी है जिंदगी पर कुछ अचीव करने के लिए। तो एक अचीवमेंट का परिचय दिखा रही है। बाकी दोनों मंगल बढ़िया है तो पराक्रमी तो है ही। तो ये चंद्रमा पर ये लाइंस इंडिकेट कर रही है जातक की यात्राएं, लोगों से जुड़े हुए कार्यों में सफलता, मल्टीमीडिया क्षेत्र से सफलता, ये तो मिलेगा। चंद्रमा अच्छा है, पैसे की फ्लो बनी रहेगी। भाग्य रेखा एक से अधिक थी, भाग्य रेखा ने आपको बहुत ही अच्छा फल दिया। और कुछ त्रिभुज के साथ भी एक भाग्य रेखा मौजूद थी, जहां भी एक त्रिभुज दिख रहा है तो ये भाग्य के बल को इंक्रीज करता है। आगे छत्तीस के बाद भाग्य रेखा ज्यादा बेहतर है। कुछ ट्रायंगल्स यहाँ भी दिख रहे हैं मुझे, जो कहीं ना कहीं भाग्य रेखा के बल को इंक्रीज कर रहे हैं बहुत अच्छे तरीके से। बुध रेखा बड़ी शानदार है, बिजनेस के योग बड़े अच्छे थे, पैसा आता ही है, कमाती भी है। दो दो बुध रेखा मनी ट्रायंगल के साथ पैसा जिंदगी पर बहुत ज्यादा आता है, ना कि तो बात ही नहीं है, बहुत ज्यादा। इसके बाद देखा जाए तो जबरदस्त जीवन रेखा आयु दीर्घायु है, विष्णु आकृति आकस्मिक धन लाभ को बता रहा है। और मंगल रेखा बड़ी शानदार है। ये कुछ लाइन्स है, थोड़ा स्ट्रेस लेती हैं आप, हालांकि स्ट्रेस की वजह भी जीवन पे बन जाती होगी तभी आप ले रही हैं। बाकी ये ठीक है, मंगल चूंकि बहुत प्रबल है तो ऐसे व्यक्ति बस दिखाने लायक ही स्ट्रेस लेते हैं, वैसा कोई खास टेंशन लेते नहीं है। बस थोड़ा टेंशन में आए, बोल दिए, गुस्सा कर लिए, उसके बाद फिर नॉर्मल हो जाते हैं। बाकी यहाँ पर देखो लग्जरी सुख के प्रॉपर लाइन से वो तो मिलेगा। हाँ, वैवाहिक जीवन में स्ट्रेस की ये रेखा हो जाती है, बहुत स्ट्रेस चलता है, डेफिनेटली चलता है। मनी मैनेजमेंट प्रबल है, जिंदगी पर पैसा आता ही है। शुक्र और मंगल प्रबल है तो जिंदगी ऐसे भी बेहतर ही रहती है, ना कि तो बात ही नहीं है। हाँ, भावुकता भी है, या फिर ये लाइन कह लो कि ये लाइन यश प्राप्ति में कमी कराती है। किसी के लिए कुछ कर दिया उसका विशेषतम सम्मान ना मिलना, इसी वजह से घरेलू मामले में प्रॉब्लम्स रहती है। और एक तनाव के योग आपके युवा आकृति जैसे दिख रही थी, लगभग बत्तीस से लेकर चालीस, लगभग अड़तीस तक ये आपकी माइंड रेखा पर थी। तनाव युक्त जिंदगी आपकी इस आयु में ज्यादा रही होगी। तो ये था इनका तरीका पूर्णता विश्लेषण। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आए लाइक कर दे, कमेंट कर सब्सक्राइब कर दे। अगर आप व्यक्तिगत रूप से मेरे हस्त रेखा दिखा के सही जानकारी पाना चाहते हैं, हमारा WhatsApp नंबर डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, लेके आप संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद।